Hello friends, good evening and welcome to YouTube channel Education Niketan. 67th BPSC मुख्य परीक्षा की अनचेक्ड कॉपी सफल और असफल दोनों ही अभ्यर्थियों को उपलब्ध करा दी गई है। इस कॉपी के में जो डाउनलोड किया है छात्रों ने, उसमें कुछ आपत्तियां दर्ज कराई गई हैं छात्रों के द्वारा, वो मैं आपके साथ साझा कर रहा हूं। इस सारे छात्रों के साथ नहीं है, क्योंकि कुछ जो पीडीएफ हमारे साथ शेयर किए गए हैं वो बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन कम से कम 10 छात्रों के ऐसे पीडीएफ आए हैं जो उन्होंने हमारे साथ साझा किया है जिसमें ये समस्या है। तो पहले मैं आपको समस्या बता देता हूँ कि छात्रों ने क्या समस्या बताई है। जो कॉपी छात्रों को दी गई है उसमें आप देखेंगे कि ये पेज नंबर वन है। अब पेज नंबर वन का आधा हिस्सा पीडीएफ में है, फिर इसके बाद पेज नंबर वन का ही पूरा फुल पेज है। अब ऐसे ही पेज नंबर टू का पहले हाफ पोर्शन और फिर उसी पीडीएफ में फुल पोर्शन है। अब छात्रों का कहना है कि अगर यही कॉपी एवुलेटर्स के साथ भी साझा की गई होगी, क्योंकि ये तो अनचेक्ड कॉपी है, यानी कि अनचेक्ड कॉपी का मतलब है कि यही कॉपी एवुलेटर के साथ साझा की गई होगी और इसकी ही एवोल्यूशन हुई होगी। तो जब इस तरीके के हर पेज पे समस्या है, ऐसा नहीं कि केवल एक पेज पे समस्या है, थर्ड नंबर पेज है, अब देखो फिर थर्ड नंबर पेज फुल है, फोर्थ पेज के हाफ और फिर उसका फुल। और ये एक कॉपी की समस्या नहीं है, एक कॉपी मैंने दिखा दिया आपको, कई सारी कॉपियां जो हमारे साथ शेयर की है छात्रों ने, उनमें यह समस्या है। ये देखिए एक और कॉपी जिसमें भी आप देखेंगे कि पेज वन का हाफ हिस्सा और फिर पेज टू का पूरा हिस्सा, सॉरी पेज वन का पूरा हिस्सा, फिर ये देखिए पेज टू हाफ और फिर पेज टू का फुल। अब इस तरीके के मैथ के प्रश्न अगर एवुलेटर के पास ऐसे जाएंगे तो उन्हें चेक करने में काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ा होगा। तो हमारा एक सवाल है पहला कि क्या जो छात्रों को कॉपी दी गई है सेम कॉपी एवुलेटर्स को भी दी गई है? अगर एवुलेटर्स को भी सेम कॉपी दी गई है तो ये ठीक नहीं है। इस चीज़ पर BPSC को संज्ञान लेना चाहिए और आगे से इस तरह की दिक्कत न हो, इस पर BPSC को विशेष ध्यान देना चाहिए, क्योंकि जो ज़्यादातर एवुलेटर्स होंगे वो ऑफलाइन मोड में कॉपी चेक करने के अभ्यस्त होंगे। वैसे में जब वो पहली बार डिजिटल कॉपी चेक करेंगे उसमें भी इस तरीके के पीडीएफ अगर उन्हें दिए जाएंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि ऐसे पीडीएफ को चेक करने में इरिटेशन होगा, झुंझलाहट होगी और जिसका कि परिणाम क्या होगा कि छात्रों के अंक पे प्रभाव दिख सकते हैं। और छात्रों ने इसी को लेकर आपत्ति दर्ज कराई है कि ऐसे कॉपी एवुलेटर्स को क्यों दी गई है, या BPSC क्लियर कर दे कि जो छात्रों को कॉपी दी गई है वो एवुलेटर्स को नहीं दी गई है, एवुलेटर्स को सही कॉपी दी गई है।
क्योंकि बहुत सारी कॉपियाँ ऐसी भी हैं जो ठीक हैं, जिसमें यह समस्या नहीं है, वो कॉपी भी मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ। अब ये कॉपी जिस छात्र की है उनकी जो पीडीएफ है वो ठीक है, यानी कि आप यहाँ पेज नंबर वन देख रहे हैं, ये पूरा है फुल पेज, और फिर इसके बाद पेज नंबर टू ये भी फुल पेज है। इनका इंटरव्यू कॉल भी है इस बार, यानी ये मुख्य परीक्षा के सफल सफल अभ्यर्थी की कॉपी है। पेज नंबर थ्री। तो अभी तक जो हमारे पास कॉपियाँ छात्रों ने शेयर की है उसमें से सत्तर प्रतिशत कॉपियों में वो समस्या है कि पेज नंबर वन हाफ, फिर पेज नंबर वन का ही फुल, और यही प्रक्रिया अंतिम तक पेज तक गई है। तो इस चीज़ को आयोग को संज्ञान लेना चाहिए। आप भी अगर आप अपनी कॉपी हमारे साथ साझा करना चाहते हैं तो एक नंबर मैं आपको स्क्रीन पर दे रहा हूँ, इस नंबर पर आप अपनी कॉपी को साझा कर सकते हैं। जब आप अनचेक्ड कॉपी हमारे साथ साझा करेंगे तो जो हमारी एवोल्यूशन की प्रक्रिया है उसमें हम उसका उसका उपयोग करेंगे। हम आपकी अनचेक्ड कॉपी का मूल्यांकन करके एक अभी एक अंक देंगे जो भी हमारे पास कॉपी आ रही है, और जब आपकी एवोल्यूटेड कॉपी आपको उपलब्ध कराई जाएगी रिजल्ट के बाद, और वो जब आप हमारे साथ साझा करेंगे तो हम देखेंगे कि हमारी मार्किंग पैटर्न में, आयोग की मार्किंग पैटर्न में कितना का डिफरेंस आ रहा है और उसमें कि, किस लेवल पर सुधार की आवश्यकता है। तो आप अगर चाहें तो स्वेच्छा से इस नंबर पर अपनी कॉपी साझा कर सकते हैं, nine five eight two two eight seven six two four. आपकी कॉपी की फर्स्ट पेज की इंफॉर्मेशन गोपनीय रखी जाएगी। वैसे भी जो फर्स्ट पेज पे गोपनीय जानकारी होती है उसे आयोग अलग कर देता है। फिर भी अगर आप चाहें तो उस फर्स्ट पेज को ब्लर कर सकते हैं या उसको हटा कर बाकी कॉपी आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आप आंसर राइटिंग प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो नए बैच की शुरुआत 14 अक्टूबर से हो रही है। पहला बैच हमारा ऑलरेडी चल रनिंग है फिफ्थ अक्टूबर से। जो पाँच अक्टूबर से बैच शुरू है उसमें छात्र काफ़ी रुचि ले रहे हैं और डेली आंसर राइटिंग का प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो आपको इस तरीके के एक प्राइवेट ग्रुप बनाया जाता है, पेड ग्रुप, जिसमें आपको ऐड कर दिया जाता है। इसके बाद मॉर्निंग में आपको एक DI का DI का अलग ग्रुप होता है और एक जीएस और एक एसए। एसए वीक में चार दिए जाते हैं आपको। साथ ही साथ जो जीएस के क्वेश्चन दिए जाते हैं उसमें एक लॉन्ग और एक शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं। तो आप अगर प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो 14 अक्टूबर वाले बैच से जुड़ सकते हैं। जुड़ने की पूरी प्रक्रिया दी गई है। अगर आपको एवुलेटेड कॉपी या मॉडल आंसर या कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है स्क्रीन पर जो आपको दिखाई दे रहा है उस पर आप मैसेज पिंग कर सकते हैं। एक चीज़ मैं शॉर्ट में आपको बता दूं कि अगर आप इस प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो आप अधिकतम लाभ कैसे ले सकते हैं। एक छोटा सा मैं आपको एग्जांपल देता हूं। जीएस के सेक्शन को पंद्रह हिस्सों में डिवाइड किया गया है, सॉरी जीएस के सेक्शन को पाँच हिस्सों में डिवाइड किया गया है। पहला सेक्शन मान लो कि हम शुरू करते हैं पॉलिटी से। पॉलिटी के लिए हमने पंद्रह दिन निर्धारित किया। मान लो कि आपको डे थ्री का टॉपिक है गवर्नर। अब आप इस आंसर राइटिंग जो प्रोग्राम चल रहा है उसका अधिकतम अगर उपयोग करना चाहते हैं तो पहली बात आप क्या करेंगे कि गवर्नर से रिलेटेड एक बेसिक बुक मान लो कि लक्ष्मीकांत आपने रखी है, उसे आप पढ़ेंगे। इसके अलावा गवर्नर से रिलेटेड जितने भी आर्टिकल हैं बीआर एक्ट से उसे देखेंगे। इसके बाद पिछले दो तीन सालों में गवर्नर से रिलेटेड जितने भी कंट्रोवर्सीज रही है उसे आप राइट डाउन करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के अगर कोई जजमेंट है गवर्नर से रिलेटेड उसे भी आप लिखेंगे। इसके बाद जब आपको क्वेश्चन मिलेगा तो आप अपना आंसर लिखेंगे और जो अन्य छात्र आंसर लिखेंगे उसमें से जो बेस्ट कॉपी होती है उसे हम पिन करते हैं। तो अगर उसमें भी कुछ वैल्यू एडिशन का आपको पॉइंट मिलता है तो उन पॉइंट्स को भी आप क्या करेंगे कि अपने जो अपने नोट्स बनाए हैं बेसिक बुक और बेयर एक्ट पढ़ के और जो आपने जजमेंट्स और रिसेंट कंट्रोवर्सीज को उसमें राइट डाउन किया है तो एडिशनल पॉइंट्स भी आप वहीं पे राइट डाउन कर लेंगे। तो इस प्रक्रिया को आप फॉलो करेंगे तो जब आप एक आंसर लिखेंगे तो उससे आपको क्या होगा कि उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी प्रश्न अब तक BPSC में पूछे गए हैं वहीं पे आप क्या करेंगे तो उसको एक शॉर्ट में लिख देंगे कि अभी तक इस टॉपिक से BPSC ने इतने प्रश्न पूछे हैं। अगर आप इस पूरी प्रक्रिया को फॉलो करते हैं तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि आपको लाभ जरूर होगा। तो इस प्रोग्राम से जुड़ने के लिए आपको करना क्या है कि अगर जुड़ जाए केवल तो इससे कुछ नहीं होने वाला है। इससे अच्छा है कि आप ना जुड़ें। जुड़ने के लिए शर्त है कि आप डेली आंसर राइटिंग करें, जो टॉपिक दिया गया है उसे पहले से प्रिपेयर करें, नोट्स बनाएं, अपना खुद का रिसर्च करें, आंसर राइटिंग करें, वैल्यू एडिशन को राइट डाउन करें, तभी आप इस प्रोग्राम का अधिकतम लाभ ले सकते हैं। धन्यवाद।